Hey guys welcome to the channel. तो आज मैं दिखाऊंगी नौ कन्या का पूजन डे। फाइनली आज नौवा दिन है और कन्या को खिलाई हूँ। तो अभी जो देख रहे थे थाली, वो था अष्टमी के दिन का। मेरा मतलब फास्ट रखी थी तो रात में जो भी खाया था साबूदाना, आलू का भुजिया एंड जो सिंघाड़े का होता है ना रोटी, वही खाया था। और यहाँ पर जो है प्रिपरेशन देख सकते हो चल रही है, ऑलमोस्ट हो गया है। चना मैंने जो सूखा चना होता है वो बनाया था, आलू की जो भंडारे वाली सब्जी होती है वो बनाई थी, पूरी बनाए थे और सूजी का हलवा। तो बिल्कुल भी टाइम नहीं था तो इसीलिए <laughs> मैं रिकॉर्ड नहीं कर पाई।
है और ये नीरव है और वो नीरव है और वो चीकू है और वो अंकल आंटी बच्चा बेबी फैमिली। और दुगु का भी। देखो उधर दुगु है। और इधर भी दुगु है। ये डुगू।
सो गाइस बच्चे जो है वो आ चुके थे। इस बार पूरे नौ कन्या टोटल तो नहीं हुए हैं, लेकिन मैंने सोचा अगर मैं ये सोचूंगी तो मुझे वो भी नहीं मिलने वाला, तो इसीलिए जितना भी मेरे आसपास मुझे दिखा मैंने बोल दिया कि चलो ठीक है, सामने जो है ना भाभी उनके बच्चों को ही मैंने बुलाया था, क्योंकि लास्ट टाइम ना ढूंढते ढूंढते इतनी हालत ख़राब हो गई, डेढ़ दो बज गए थे ढूंढते ढूंढते ही। और लास्ट टाइम तो मैंने आठ बजे तक सब कुछ बना लिया था, बट इस बार ना आ, मतलब थोड़ा लेट हो गया था। पर फिर भी लास्ट टाइम जल्दी बनाकर भी कुछ नहीं हुआ। नौ कन्या बड़ा मुश्किल से मिलता है यार आजकल के टाइम पर, क्योंकि क्या होता है ना, यहाँ आसपास बहुत लोगों ने रखा था, तो सभी के घर में जाते जाते बच्चे ना, मतलब एक तो बच्चों का पेट भर जाता है और फिर आपके पास आते आते बड़ा मुश्किल हो जाता है, टाइम नहीं बचता है। तो इसीलिए मैंने सोचा कि जितना भी मिलता है मैं उतने को ही खिला दूँगी। और दो दो कन्या थी और बाकी देख सकते हो बॉयज़ है, तो यहाँ पर उनको मैंने वन बाय वन खिलाया। ऑलरेडी बच्चे तीन चार घर से या चार पांच घर से खा कर आ गए थे, तो पेट उनका भरा हुआ था। लेकिन मैंने कहा थोड़ा देर खेल लो, डांस कर लो, तब तक पेट खाली हो जाएगा थोड़ा बहुत। तो औरों के यहाँ तो बच्चे सिर्फ जो हलवा पूरी है वो खा कर आए थे, बट मैंने सब्जी भी बनाई थी भंडारे वाली, तो बच्चों को बहुत पसंद आया, बट ऑलरेडी पेट फुल था तो कम ही खाया।
आप भी तो आप भी तो खा रहे थे। अरे नहीं नहीं बालू का खाया और छोड़ा।
तो बस बच्चे खा लिए, तो उसके बाद हम लोग भी आ, मतलब खा लिए क्योंकि भूख लगी थी सभी को। और आ, मतलब उसके बाद हम लोग ना इवनिंग में निकल गए थोड़ा सा वॉकिंग करने, और बच्चों को हमने ना गिफ्ट नहीं दिया था तो वो गिफ्ट लेने ही बेसिकली आए थे। और देखो मैं क्या लेकर गई हूँ। <laughs> तो बच्चों के लिए कुछ समझ नहीं आया था तो मैंने कलर्स ले लिए, बच्चों के लिए कलर सेट जो होता है। और यहाँ पर कुछ कुछ चीज़ें मैं देख रही थी ब्रास में कुछ कुछ चीज़ें, ये सब ऑलरेडी मेरे पास था तो मुझे नहीं लेना था। कुछ अच्छा दिखता, कुछ अच्छे प्लेट्स तो वो मैं लेती। यहाँ मैं कैंटीन में आई थी पास में तो वही चीज़ें हैं, देख रही थी क्या क्या है, मुझे कुछ भी ख़ास नहीं लगा, बिल्कुल भी उतना अच्छा नहीं था। कुशन कवर भी मैंने ऑलरेडी ले लिया बट कोई ख़ास नहीं था। ये हाँ मैंने थोड़ा सा लिया है क्योंकि ये फेस्टिवल के लिए ठीक लग रहा है। उतना कोई ख़ास नहीं लगा बट फिर भी मैंने ले लिया क्योंकि मुझे चाहिए था। और यहाँ पर बच्चे कलर्स ले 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 रहे हैं और ध्यान को हर बार आता है तो ज़िद करता है, मुझे ये भी चाहिए, वो भी चाहिए। और यहाँ पर फिर हमने अंदर ही इस तरीके से भगवान का मूर्ति लगा हुआ था तो मैंने कहा चलो आज बच्चों को दिखा देते हैं। एक दिन आए थे तब उतना कुछ नहीं था तो आज हमने यहाँ पर थोड़ा भगवान के सामने आए, हाथ जोड़ा और यहाँ पर हम लोग खाए खिचड़ी और सब्ज़ी। ओ my God guys, मैं क्या बताऊँ, बहुत डिलीशियस था खिचड़ी, स्पेशली सब्ज़ी जो टेस्टी था ना, भोज जो होता है ना, हम लोगों में बिहार में भोज कहते हैं, तो उसमें जो बनता है ना वो बहुत टेस्टी था वैसा ही। और यहाँ पर एनीवेज मैं चूड़ी जो है ना, जो माता रानी को चढ़ाते हैं ना, मैंने वही वाला मैंने पहन लिया। तो आप लोग बताना गाइज़, आप लोग क्या करते हो जो भी माता रानी को श्रृंगार मतलब चढ़ाते हो? मुझे समझ में नहीं आया क्योंकि इसको हम मतलब फेंक तो सकते नहीं हैं, तो मैंने सोचा इसको मैं क्या यूज़ में लाऊं, तो मैंने ही पहन लिया मतलब चूड़ी। तो मुझे नहीं पता आप लोग बताना क्या करते हैं। और जो कलश का पानी होता है ना, एक दिन पहले ही मैंने देखा कि उस कलश के पानी को अपने पूरे घर में ना इस तरीके से छींटा मार दो ताकि अच्छा हो जाता है, आपका घर भी शुद्ध हो जाएगा और इस्तेमाल हो जाता है। बाकी तुलसी में डाल दिया। उसके बाद आज ना मतलब खा पी के हम लोग सो गए थे तो मैंने उतना सफाई नहीं किया और देख सकते हो यहाँ पर दूध गिर गया था तो उसी को मैं पूरा सफाई कर रही हूँ और काफ़ी टाइम लग गया मुझे सब कुछ सफाई करते करते। और आज इवनिंग से ही मेरी तबीयत थोड़ी ठीक नहीं लग रही थी, पूरे दिन भर ठीक था बट आज मैं पता नहीं मुझे इवनिंग से क्या हो गया, शोल्डर में भी थोड़ा पेन हो रहा था और बिल्कुल एनर्जी लो लग रही थी। तो सारी चीज़ों को मैं निकाल रही हूँ। और सूजी के हलवा भी काफ़ी बच गई थी, जो मेरी मेड है उसको मैंने बहुत सारा दे दिया और ख़ुद के लिए फिर भी थोड़ा कम रख लिया क्योंकि मुझे पता है इतना कोई खाएगा नहीं, तो वो सारी चीज़ें जो भी बच गई थी वो मैंने फ्रिज में रख दिया है। और आज नीरव बहुत परेशान कर रहा था तो नीरव को वही चीज़ें मैं सुना रही हूँ, थोड़ी डांट रही हूँ बेसिकली, तो बहुत ज़्यादा आज परेशान कर दिया। मैंने उसको बोल दिया नीरव प्लीज़ मेरी तबीयत ठीक नहीं लग रही है, मत करो ज़्यादा परेशान। और दोनों लड़ाई भी कर रहे थे। और सबसे बड़ा रीज़न यही था कि हस्बैंड की आज पार्टी थी, इवनिंग से ही वो चले गए। और जैसा कि मैं बता रही हूँ आजकल यहाँ पे जब से हम लोग पोस्टिंग आए बहुत ही ज़्यादा बेकार उनकी ड्यूटी चल रही है, ऊपर से सब कुछ खुद ही अकेले मैनेज करना, कभी-कभी बहुत एग्जॉस्ट हो जाती हूँ, मैं भी हो जाती हूँ। तो ऐसा नहीं है, बहुत बहुत ज़्यादा परेशान हो जाती हूँ मैं भी कभी कभी एनर्जी लो लगती है, बच्चों की पढ़ाई, वीडियो एडिटिंग, घर का इतना काम हो जाता है कभी कभी मूड स्विंग्स तो <laughs> ये सभी के साथ होता है I think. तो आप लोग ये मत सोचना कि किसी अगर आप लाइफ देख रहे हो वीडियो के थ्रू तो बहुत ही अच्छी होगी, एकदम परफेक्ट, ऐसा नहीं है। सभी के लाइफ में अप्स एंड डाउन होते ही रहते हैं और कभी कुछ डेज़ होते हैं जब हम बहुत हैप्पी होते हैं, कुछ ऐसे डेज़ भी होते हैं जब हम बहुत ज़्यादा बेकार सैड फील करते हैं, लो फील करते हैं। तो बस उन्हीं में से आज एक दिन था। तो <laughs> बस उस उसके बाद जैसे तैसे मैंने सोचा कि अपने आप को अच्छे से रखना है मुझे, और क्योंकि घर जब आपका अच्छे से रहता है तो आपका मूड और भी अच्छा लगता है। तो ये वॉश बेसिन काफ़ी गंदा था और <laughs> मैं दो तीन दिन से सोच रही बट मैं कर नहीं पा रही थी। तो बस आज सोचा कि मैं पहले अभी इसको कर ही देती हूँ। और जैसे ही मैंने थोड़ा बहुत कुछ कुछ काम करना शुरू किया ना, जैसे जैसे घर अरेंज होता गया मेरा मूड भी ठीक होता गया और जो दर्द था उस पर ध्यान नहीं गया उतना। दर्द तो फिर भी था ही थोड़ा बहुत, बट उस पर उतना ध्यान नहीं जा रहा था क्योंकि मूड अच्छा था। तो आपका अगर दिमाग सही रहता है, मूड अच्छा रहता है ना, तो आप सब कुछ काम कर सकते हो, दर्द में भी थोड़ा बहुत अगर दर्द है तो। तो यही चीज़ें आपका माइंड आपको बहुत कुछ करवाता है, <laughs> तो इसीलिए आपका माइंड ना अच्छा रहना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो बस यहाँ पर मैं जो हैंड वॉश है वो ना फिल कर रही हूँ, जो ये ट्वेंटी वाला आता है ना, मुझे नहीं पता ट्वेंटी या फोर्टी जो भी है, तो वो फिल कर रही हूँ इसमें। और जो भी चीज़ें जहाँ रखते हैं ना वहाँ मैं रख रही हूँ। <laughs> और यहाँ पर मैं कर्टन हटा के बार बार हस्बैंड को देख रही हूँ, हस्बैंड आ तो नहीं गए क्योंकि पार्टी में गए थे तो, बट आए थे वही साढ़े दस पौने ग्यारह बज गए थे आते आते। और ये टेबल देखो काफ़ी गंदा है क्योंकि इसको मुझे आ, इस तरीके से मतलब थोड़ा सा अरेंज करना था, तो मैंने सोचा कि इसको अब मैं जिस दिन लेकर आऊँगी ना उसी दिन कर लूँगी। तो बस आज मैं इसका रनर लेकर आई हूँ, तो <laughs> जो लेकर आई थी ना वही मैं आज मैं बिछा दूँगी, क्योंकि मुझे अपना मूड भी थोड़ा ठीक करना था और घर भी थोड़ा मेसी हो गया था। सुबह हालांकि झाड़ू पोछा सब कुछ लगा था उसके बाद, लेकिन जब बच्चे खा के गए उसके बाद मैं सो गई, फिर इवनिंग में हम लोग बाहर चले गए तो हो नहीं पाया साफ़ सफाई। और मैं तो सो गई थी, ध्यान भी सो गया था, लेकिन नीरव अपनी एक्टिविटीज़ कर रहा था और वो एक्टिविटीज़ करते करते जो भी कचरा था, जो शार्प करते हैं ना पेंसिल का या कलर्स का, वो अभी आप देखना कि कहाँ से निकलेगा इस सोफ़ा के नीचे से, वो मुझे भी नहीं पता था। वो एक्टिविटीज़ कुछ कुछ कर रहा था, ड्राइंग वगैरह, तो मतलब <laughs> वैसे वो डस्टबिन में डालता है, देखो देखो कितना कचरा निकल रहा है, लेकिन मम्मा ना देखे, मम्मा को सामने सामने ना दिखे ना, तो इसलिए वो उसने बैठ के मतलब सोफ़ा के नीचे रख दिया। तो अभी मैं वही झाड़ू लगा लगाई ना तब मुझे दिखा, तो बस साफ़ सफाई थोड़ा बहुत कर दिया। और ये जो सेंटर टेबल के नीचे पेपर है ना, जब काफ़ी सारे इकट्ठा हो जाते हैं दस दिन बारह दिन के, तो उनको मैं यहाँ से हटाकर फिर अलमीरा में कहीं और रख देती हूँ। तो बस उसको भी मुझे कल रखना है, तो आज मैं नहीं करूँगी, ऑलरेडी बहुत टायर्ड हूँ, तो उसको मैं कल करने वाली हूँ।
और यही है वो रनर जो लेकर आई थी तो इसको अभी हम बिछा देते हैं, क्योंकि बस दिवाली आ ही गया है और दो तीन दिन में होगा तो मैं लाइटिंग वगैरह सब कुछ लगा दूँगी। बट मेरी जो लाइटिंग वगैरह है वो मैंने कहाँ रख दिया ना, वो मुझे मिल ही नहीं रहा है। मे बी ट्रंक, दूसरे वाले ट्रंक में होगा। हाँ तो बस यहाँ पर सारी चीज़ों को मैंने थोड़ा बहुत क्लीन कर दिया। ये वाला ट्रे जो कि वन ऑफ मेरा फेवरेट ट्रे है, मतलब अकॉर्डिंग टू प्राइस। और काफ़ी मेरे फ्रेंड्स जो है, मेरे फॉलोअर्स इसके <laughs> ट्रे के बारे में लिंक मांगते रहते हैं, तो ये मीशो से है और मीशो का तो लिंक नहीं होता है, कोड होता है। तो अगर चाहिए तो दोबारा आप कमेंट कर देना, मैं कोड आपको दे दूँगी। तो देख सकते हो कितना शाइनी, कितना क्लीन हो गया हमारा टेबल। और थोड़ा सा हमारा एफर्ट करने से मुश्किल से दस मिनट लगता है, बट देखो कितना अच्छे से हो गया ना, चमक गया ना। और ये फ्लावर जो है ये भी वॉश करना है, लेकिन इसको मैं सोच रही हूँ कि <laughs> दो तीन दिन बाद करूँगी, जब सारे फ्लावर्स इकट्ठे क्लीन करने होंगे ना, तो बस तभी मैं सारे फ्लावर्स को क्लीन कर दूँगी एक दिन बैठकर थोड़े से गर्म पानी में। और बस आज का व्लॉग इतना ही तक था, उम्मीद करती हूँ आपको पसंद आया होगा। प्लीज़ गाइस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लेना और एफबी पर हो तो प्लीज़ फॉलो कर लेना। बाय।